नमस्कार, lead india के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि एक तरफा यानी वन साइडेड आप divorce कैसे ले सकते हैं, या इसको Contested Divorce भी हम कहते हैं कि Contested Divorce क्या होता है। इसका मीनिंग ये होता है कि यदि एक पार्टनर divorce के लिए रेडी है, वो divorce लेना चाहता है, जबकि दूसरी जो पार्टनर है वो divorce नहीं देना चाहते, तो उस स्थिति में आप इस सिचुएशन को कैसे हैंडल कर सकते हैं और किस तरीके से आप इसको डील करेंगे। यूजुअली हमने ये देखा है कि कई बार जब ये सिचुएशन आ जाए जिसमें कि जो हस्बैंड है वो ज़्यादा पीड़ित हो, तो उनको हतोत्साहित किया जाता है इस बात के लिए कि आप डायरेक्टली divorce के लिए नहीं जा सकते, और तमाम तरीके की बातें कही जाती है कि लॉ जो है वो महिलाओं की तरफ ज़्यादा झुका हुआ है, उनका पलड़ा ज़्यादा भारी है, और ऐसे करके डिस्करेज किया जाता है। जबकि मैं आपको बताऊं कि लॉ के अंदर ग्राउंड्स लिखे गए हैं कि इन इन ग्राउंड्स पे अगर आपको सही में वो आपके साथ में हो रहा है तो आप उसके बेसिस पे divorce ले सकते हैं। तो Contested Divorce का पूरा प्रोसेस क्या होता है वो सभी प्रोसेस आप इसमें जान पाएंगे। देखिए, जब कभी भी आप Contested Divorce के लिए आप जा रहे हैं तो उसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लगभग ज़्यादातर केसेस में होता है, वो है क्रुएलिटी, एडल्ट्री या मेंटल हैरेसमेंट, इस तरह से चीज़ें होती हैं जिसके बाद डिसाइड करते हैं कपल कि अब साथ में नहीं रहा जा सकता और divorce लेना ही पड़ेगा। तो जो ग्राउंड्स मैं बता रहा था उसमें और अगर बताऊं तो कुछ और ग्राउंड्स जैसे क्रुएलिटी हो गया, एडल्ट्री हो गया, डिजर्शन भी एक बहुत बड़ा ग्राउंड है जिसमें त्याग कर देना, छोड़ देना, कन्वर्जन, अगर आप किसी पार्टनर ने धर्म परिवर्तन कर दिया, पति या पत्नी किसी ने भी धर्म परिवर्तन कर दिया, या आपको कोई मेंटल डिसऑर्डर हो जाए या कोई कम्युनिकेबल डिजीज हो जाए जो मतलब लाइलाज हो और वो ठीक ही नहीं हो सकता, इन सभी केसेस में हम Contested Divorce को फाइल करते हैं। देखिए, जब कभी भी Contested Divorce की बात आती है तो सबसे पहले अब आपको क्या करने की जरूरत है, सबसे पहला चीज़ इसमें यह करना जरूरी होता है कि डॉक्यूमेंट्स को गैदर करें, क्योंकि उसकी बहुत ज़रूरत होती है। डॉक्यूमेंट्स में क्या चाहिए, आपकी शादी का कार्ड चाहिए, शादी का प्रूफ यानी मैरिज का जो भी सर्टिफिकेट हो या मैरिज की फ़ोटो हो, वो सब कुछ चाहिए होता है। आपका जो रेजिडेंस प्रूफ है वो चाहिए होता है। और इसके अलावा अगर आपके पास में कोई एविडेंस है जिसमें आप साबित कर सकें कि जो भी ग्राउंड्स divorce के हैं उससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो वो भी आपको गैदर्ड करना, आपको अपने पास में रखना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद ज़रूरी है कि आप किसी एक अटॉर्नी यानी किसी एडवोकेट को ढूंढें और ढूंढ करके आप उनसे डिस्कस करें, सलाह मशवरा लें। और उसके बाद से जो तीसरा स्टेप होता है कि जब आप फाइनल कर लें अपने एडवोकेट को तो पेपर वर्क स्टार्ट होता है। पेपर वर्क में सबसे पहला काम होता है कि एक ड्राफ्ट किया जाता है। अब ड्राफ्ट करने में दो चीज़ें हो सकती है, आ, कई लोग ये सजेस्ट करते हैं कि आपको पहले लीगल नोटिस भेजना चाहिए। लीगल नोटिस इसलिए भेजा जाता है ताकि आप एक लास्ट वार्निंग अपनी वाइफ को देना चाहते हैं या अपने हस्बैंड को देना चाहते हैं कि यदि आपने फिर भी इस रिश्ते को ठीक नहीं किया, अपनी गलतियों को नहीं सुधारा, तो अब ये रिश्ता खत्म होने वाला है और अगर आप विद इन टाइम इस पर सही रिस्पॉन्स नहीं देते हो तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है और मुझे कोर्ट जाना पड़ेगा और इस रिश्ते को ख़त्म करने के लिए मुझे एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी, पिटीशन फाइल करना पड़ेगा। तो एक लीगल नोटिस भेजना भी बहुत गुड ऑप्शन होता है, तो ये आप अपने एडवोकेट से डिस्कस कर सकते हैं। लीगल नोटिस भेजने के बाद से अगर अपोजिट पार्टी जो है, जो आपकी पार्टनर है, अगर उन्होंने ठीक तरीके से रिस्पॉन्स नहीं किया और कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया या आपके जो भी आरोप है वो डिनाई कर दिया और आपको लगता है कि अब रास्ता कोई नहीं बचा है, तो पिटीशन के ड्राफ्टिंग होगी, divorce के पिटीशन की ड्राफ्टिंग होगी और फिर उस पिटीशन को कोर्ट में फाइल किया जाएगा जिसमें डेट मिलेगा और उस डेट पे जो है नोटिस सर्व किया जाता है दूसरी पार्टी को कि दूसरी पार्टी आए और आकर के कोर्ट के प्रोसेस को ज्वाइन करें। नॉर्मली ये नोटिस सर्विस का जो प्रोसेस होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है क्योंकि इसी में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे हम नोटिस भेजते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि नोटिस जो दूसरी पार्टी है इंटेंशनली उसको रिसीव नहीं करती है या वो एड्रेस चेंज करके कहीं और रहने लगते हैं। तो इससे क्या होता है कि नोटिस भेजने के लिए, अब जैसे मान लीजिए एक डेट लगी और नोटिस भेजा गया, नोटिस भेजा गया, उन्होंने रिसीव ही नहीं किया दूसरी पार्टी ने, फिर दोबारा डेट लगेगा, वो छः महीने के बाद लगेगा, दोबारा नोटिस भेजा जाएगा। तो कई बार तो ऐसा होता है कि नोटिस के सर्विस होने में ही डेढ़ दो साल का समय निकल जाता है। तो कोशिश ये करना है कि आप विद इन टाइम जितना जल्दी हो सके आप सही एड्रेस रखें और जो आपकी पार्टनर है उनको नोटिस सर्व करवा दें। अगर ये हो जाता है तो हमारा बहुत सारा समय उससे बच जाता है। अगर आप स्त्री हैं और आपका कोई धन, आपकी स्त्री धन या कुछ भी अगर आपके ससुराल में है तो आप उसके डिस्कवरी के लिए भी आप डिमांड कर सकते हैं कोर्ट के माध्यम से, जिससे कि उसको डिस्कवरी कराया जा सके। जब ये मैटर कोर्ट में आ जाता है उसके बाद से दोनों पार्टी जब आ जाती है कोर्ट में तो कोर्ट एक मौका देती है सेटलमेंट के लिए और ये मैटर मेडिएशन में चला जाता है। अगर मेडिएशन में सेटलमेंट हो जाता है उस समय ये होता है कि भाई सेटलमेंट के दौरान अगर दोनों पार्टीज आपस में बात करते हैं, आइदर साथ में रह लो या divorce ले लो, divorce के लिए एग्री होते तो म्यूचुअल divorce हो जाता है और अगर सेटलमेंट हो जाता है साथ में रहने के लिए तो साथ में रह लेते हैं और पिटीशन को विड्रॉ कर लिया जाता है। अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो वापस मैटर कोर्ट में आता है और ट्रायल स्टार्ट होता है, जिसमें जो पिटिशनर है उसको ये साबित करना पड़ता है कि जो उसने आरोप लगाए हैं उसके आरोप सत्य हैं, सही हैं, उसके लिए उसको एविडेंस देना पड़ता है। जो विटनेसेस होते हैं उनकी गवाही कोर्ट के अंदर होता है और उसके बाद से ट्रायल के बाद से कोर्ट का फाइनल ऑर्डर या डिक्री आता है जिसमें ये डिसाइड होता है कि आपको divorce मिलेगा या नहीं मिलेगा। मैंने कम शब्दों में कोशिश किया है कि इस प्रोसेस को मैं समझा सकूं। अगर आपके पास ज़्यादा कोई सवाल है और स्पेसिफिक आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आपको हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक कॉल करना होगा और हमारी वेबसाइट lead india dot law पर भी विजिट कर सकते हैं और उसके माध्यम से भी क्वेरी जनरेट कर सकते हैं। हम लोग आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for watching this video. Thank you.